अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम तीसरा यूनिट पढ़ने जा रहे हैं, major systems and components of an automobile. दो यूनिट्स हमारे पहले ही कंप्लीट हो चुके हैं, first unit history and the evolution of automobile और दूसरा unit various types of automobile. उसका पीडीएफ भी मैंने आपको सेंड किया है। तो आज हम तीसरा यूनिट पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे Chassis, Chassis और उसके बाद हम पढ़ेंगे बॉडी। तो आज हम यही पढ़ते हैं। तो पहले बात आती है Chassis की। Chassis किससे कहते हैं हम? अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें, Chassis फ्रेम को बोलते हैं। फ्रेम, गाड़ी में जो फ्रेम होता है, फ्रेम आपने देखा ही होगा। अगर हम ट्रक की बात करें तो नीचे से आपको दिखाई देगा एक बीम टाइप का, जैसे ये टायर चार है, टायर, तो इस पे आपको इस शेप में एक स्ट्रक्चर नजर आएगा, यहां से एक्सल लगा रहेगा। तो ये वाला जो कंपोनेंट है, ये, ये और ये, इसको हम बोलते हैं frame, frame of an automobile. अब देखते हैं हम इसका काम क्या होता है, फ्रेम का काम क्या होता है। तो फ्रेम का काम ये होता है, गाड़ी के जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं उनका सारा लोड इस फ्रेम के ऊपर आता है। मतलब ट्रांसमिशन सिस्टम है, ये मैं आपको फिर अलग से पढ़ाऊंगा ट्रांसमिशन सिस्टम क्या होता है, इसका मैंने आपको पढ़ाया भी है स्कूल पे, तो बाद में फिर मैं डिटेल्ड पढ़ाऊंगा। Transmission system, steering system, suspension system और पूरी बॉडी, इसका सारा लोड ये किस पे माउंट होता है, ये इस फ्रेम पे होता है। तो गाड़ी के जितने भी कंपोनेंट्स हैं, जो भी कंपोनेंट्स हैं गाड़ी में, वो सारे के सारे इस पे माउंट रहते हैं। किस पे? Chassis पे, Chassis पे, जिसको हम बोलते हैं फ्रेम, फ्रेम या main structure of an automobile. ये होता है मेन स्ट्रक्चर गाड़ी का, main structure of the automobile. गाड़ी के जितने भी, ये मैं बताया हूं, जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनका सारा लोड और वो सारे के सारे इस पे माउंट होते हैं, Chassis पे। अब हम बात करेंगे कंपोनेंट्स ऑफ एन Chassis. तो अलग-अलग गाड़ियों में अलग-अलग तरह के Chassis लगे रहते हैं। तो हम पहले बात करेंगे ट्रक्स या बसेस, उसमें अभी मैंने आपको दिखाया कि उसमें इस तरह के आपको स्ट्रक्चर नीचे से नजर आएंगे।
नीचे से, जो टायरों के ऊपर से माउंट रहता है। ये होता है ट्रक्स और बसेस में इस तरह के। जैसे टायर है, यहाँ से मैं रफली दिखा रहा हूँ, बाद में पीडीएफ भी आपको सेंड करूँगा, उसमें आपको अच्छी तरह से समझ आएगा। ऐसे होता है ट्रक्स पे, ये लगा रहता है फ्रेम, ये स्टील का होता है, स्टील का होता है फ्रेम। तो ये जो बड़ी गाड़ियाँ होती हैं तो उनमें इस तरह का फ्रेम होता है, मतलब Chassis इस तरह की होती है। तो अगर हम जिक्र करें पैसेंजर व्हीकल्स का, पैसेंजर व्हीकल्स तो उसमें कैसा होता है? पैसेंजर व्हीकल्स में यूजुअली होता है, <coughs> कुछ पैसेंजर व्हीकल्स में ऐसा भी होता है इस तरह का भी जो मैंने आपको दिखाया। तो आजकल कैसे बनाया जाता है Chassis? तो जो गाड़ी का पूरा बॉडी है, मतलब गाड़ी की पूरी स्ट्रक्चर की बात अगर हम करें तो वो पूरा का पूरा इंटीग्रल पार्ट है किसका? Chassis का। मतलब पूरी बॉडी ऐसे बनाई जाती है कि अगर हमें गाड़ी से बॉडी उठानी हो तो हमें पूरी बॉडी उठानी है, जो कि खुद ही क्या है, Chassis है। मतलब टायर, ये टायर है गाड़ी के। जैसे बस और ट्रक्स की बात हम करें तो उस पे ऐसे होता है, फ्रेम लगा रहता है, तो इसमें फ्रेम नहीं होता है, इसमें फ्रेम नहीं होता है। इसमें क्या होता है, पूरी की गाड़ी, पूरी की पूरी गाड़ी इस पे माउंट रहती है। मतलब गाड़ी की जो बॉडी है ना, वो सारी की सारी किस पे, एक्सल, एक्सल पे माउंट रहती है। तो उसमें फिर ऐसे ही मैन्युफैक्चरर ऐसे बॉडी को डिजाइन करता है कि जो भी उसमें कंपोनेंट लगाना है वो किस पे आएगा, उसी बॉडी में। उसमें ये फ्रेम तरह का कुछ नहीं होता है। डायरेक्टली वो जो बॉडी है इंटीग्रल पार्ट है किसका, Chassis का। In passenger vehicles the whole body is an integral part of vehicle. मतलब पूरी बॉडी Chassis का इंटीग्रल पार्ट बनता है पैसेंजर व्हीकल्स में। सुमो को अगर आप देखोगे, सुमो में ऐसा नहीं है, मतलब सुमो पैसेंजर गाड़ी है, उसमें ऐसा नहीं है कि गाड़ी क्या है, गाड़ी की जो बॉडी है वो इंटीग्रल पार्ट है Chassis की। सुमो में भी फ्रेम लगा रहता है। सुमो में गाड़ी, सुमो की जो बॉडी है वो Chassis का इंटीग्रल पार्ट नहीं है। अगर हम इसके बरक्स किसकी बात करें, वैगन are है, कोई स्विफ्ट है, जो भी आपको गाड़ी वहाँ पे दिखाई देती है, मतलब पैसेंजर गाड़ी, तो उसमें जो पूरी बॉडी है वो इंटीग्रल पार्ट है Chassis की। क्या है? इंटीग्रल पार्ट है Chassis की, ये आप याद रखना। साथ में ही लिखता हूं, whereas in buses and trucks body is not integral part of chassis. Buses और ट्रक्स में बॉडी इंटीग्रल पार्ट नहीं है Chassis की, यह आप याद रख लेना। उसमें क्या होता है, उसमें एक फ्रेम लगा रहता है, इसमें पूरी बॉडी Chassis बनती है, बॉडी ही डायरेक्टली माउंट होती है किस पे, एक्सल्स पे। एक्सल्स मतलब एक्सल का फिर एंड लोड किस पे मतलब रहता है, टायर पे, तो उसमें उस तरह का नहीं होता है किसका, मतलब जैसे फ्रेम होता है गाड़ी में वैसा नहीं होता है उसमें। तो आप याद रख लेना, मैं आपको पीडीएफ भी सेंड करता हूं इसका, तो आपको फिर आराम से समझ आएगा। अब हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ Chassis की। फंक्शंस ऑफ Chassis, Chassis की फंक्शंस की बात हम करेंगे। तो क्या फंक्शन करता है? It carries, carrying the weight of passengers and components of vehicle. गाड़ी में जितने भी पैसेंजर होते हैं या गाड़ी का जो भी कंपोनेंट है उसका सारा वेट कौन होल्ड करता है? Chassis. अब इसके बाद हम देखते हैं और क्या फंक्शन है इसकी। <coughs> देखिए, गाड़ी जब टर्न लेती है, मतलब गाड़ी चल रही है रोड पे, जब टर्न लेती है, टर्न ऐसे राउंड में, तो इसमें एक फोर्स डेवलप होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। जब गाड़ी टर्न लेती है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तो उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को वहाँ से कौन, Chassis, वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स विथस्टैंड करती है। मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक ऐसा फोर्स है कि अगर कोई बॉडी रोटेट कर रही है तो वहाँ पे एक फोर्स डेवलप होता है जो इसको अवे फ्रॉम the centre करना चाहती है, इस बॉडी को।
The force which pulls it away from the centre of rotation is known as centrifugal force. तो उस फोर्स को विदस्टैंड कर, करती है कौन? Chassis. Chassis का ये भी काम है। जितने भी उसमें स्ट्रेस, वहाँ पे स्ट्रेस डेवलप होती है, मतलब चलते चलते, तो वो कौन बियर करती है लास्ट में? Chassis. तो सारे के सारे फोर्सेस जो भी वहाँ पे डेवलप होती है तो वो कौन करता है वहाँ पे विदस्टैंड, वो उसको कौन बचाता है वहाँ से? मतलब ये Chassis जो भी कंपोनेंट है, वाइब्रेशंस है, जो भी वहाँ पे हो रहा है, तो उसका पूरा ध्यान रखती है वहाँ पे Chassis. Chassis का ये काम है। आपकी जर्नी कंफर्टेबल बनाने में भी इस Chassis का हाथ रहता है। कैसे उसमें सस्पेंशन सिस्टम लगा रहता है Chassis में, तो मैं आपको बाद में पढ़ाता हूँ सस्पेंशन सिस्टम, शॉकर्स वॉकर्स वो मैं आप, मैंने आपको पढ़ाया है। तो इसका इसमें बहुत ज्यादा हाथ रहता है <clears throat> journey comfortable बनाने में। तो हम इसके बाद पढ़ते हैं automobile बॉडी।